हिजगुला के हमलों की वजह से इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम की आखे चोंधिया गई है उसे ये समझ नहीं आ रहा कि आसमान में ओड रही आपजेक्ट पक्षी है या फिर हिजगुला के ड्रोन, मिसाइल या फिर रॉकेट दरसल हिजगुला इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम को छखाने के लिए थोक के भाव रॉकेट फायर कर रहा है और इसके बदले इसराइली एर डिफेंस सिस्टम को महंगी महंगी इंटरसेप्टर मिसाइले दागनी पड़ रही है जो इसराइल के लिए बेहद ही खर्चीला है उधर इसराइल इरान पर जवाबी हमले की तैयारी में भी लगा है लेकिन इस सब के बीच एक ऐसी ख़बर सामने आई है जो इसराइल के लिए बड़ी मुसी बतला सकती है दरासल ब्रिटेन की एक रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि इसराइल के पास अपने एर डिफेंस सिस्टम के लिए इंटरसेप्टर मिसाइले कम पड़ रही है और अगर इरान ने इसराइल पर फिर से हमला किया तो इसराइली एर डिफेंस सिस्टम आईसियू में जा सकता है इसको लेकर फाइनेंशल टाइम्स ने एक एक्सपर्ट और पूर्फ सेन्ने अधिकारी के हवाले से एक ख़बर छापी है अख़बार का कहना है कि इंटरसेप्टर मिसाइलों की कमी को दूर करने के लिए अमेरिका इसराइल की मदद कर रहा है विशेश कर टर्मिनल हाई अल्टिट्यूड एरिया डिफेंस मिसाइल सिस्टम यानि थाड के जरिये लेकिन बड़े हमले की स्थिती में इसराइल को ये तै करना पड़ेगा कि उसे किस मिसाइल को गिराना है और किसे जाने देना है वहीं दूसरी तरफ अमेरिका की पूर रक्षा अधिकारी डैना स्ट्रॉल ने कहा कि इसराइल की गोला बारूद की समस्या गंभीर है अगर इरान ने इसराइली हमले का जवाब दिया और हिजगुला उसके साथ आया तो इसराइली एर डिफेंस सिस्टम पर हवाई सुरक्षा का दबाव बढ़ जाएगा डैना का कहना है कि अमेरिका के लिए इसराइल और युक्रेन को लगातार बारूद की सप्लाई करना आसान नहीं है महीं इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के सीईओ बोवाज लेवी का कहना है कि हमारी कुछ कम्पनिया 24 घंटे हफते के साथो दिन काम कर रही है हमारा मकसद अपने दाइत को पूरा करना है आपको बता दे कि इसराइल के पास कई एर डिफेंस सिस्टम है जो अलग अलग किस्व के हवाई हमलों को नाकाम करते है इसराइल के पास आइरन डोम है जो कम दूरी वाले रॉकेट और मिसाइलों को गिराता है डेविड स्लिंग मध्यम दूरी वाली मिसाइलों को और एरो सिस्टम लंबी दूरी वाली बैलिस्टिक मिसाइलों को मार गिराता है लेकिन इस्राइली सेना का कहना है कि 7 अक्तुबर 2023 को हमास के हमले के बाद से इसराइल पर 20,000 से ज्यादा रॉकेट और मिसाइल गाजा और लेबनान से फायर किये गए है I.D.F. का कहना है कि आबादी की तरफ जा रहे कई रॉकेट और मिसाईलों को इसरायल के एर डिफेंस सिस्टम ने धेर किया है इसके अलावा अपरेल और अक्टुबर दो हजार चॉबेस में इसरायल ने इरान के मिसाईल हमलों को नाकाम किया अक्टूबर में इरान ने इसराइल के ऊपर 180 से ज्यादा मिसाइले फायर की थी जबकि अप्रेल में उसके ऊपर करीब 400 मिसाइले फायर की गई थी वहीं हिजबुला की बात की जाए तो IDF के एक पूर्व जनरल असाफ ओरियन ने Financial Times को बताया कि हिजबुला अपनी ताकत का सिर्फ दस्वा हिस्सा ही फायर कर रहा है यानि एक दिन में 2000 रॉकेट के बजाए वो कुछ 100 रॉकेट इसराइल पर दाग रहा है इस अंतर का एक हिस्सा हिजबुला द्वारा पूरी तरहा से आगे ना बढ़ने का विकल्प है और इसका एक हिस्सा ITF का इन हमलों को नाकाम करने का कारण है लेकिन हिजबुला के पास एक मजबुत आपरेशन शुरू करने के लिए परियाप्त ताकत बची हुई है और इन ही कारणों की वज़ा से आने वाले वक्त में इसराइल को इंटरसेप्टर मिसाइलों की भारी कमी हो सकती है हाला कि अमेरिका पूरी कोशिश कर रहा है कि इसराइल को हधियारों की कमी न हो लेकिन हिजगुला और इरान के बिचाए हुए जाल से निकलने के लिए इसराइल को बड़ी संख्या में अपनी मिसाइले बरबाद करनी पड़ रही है लेकिन है